आपके प्रोड़क्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तर बिग ब्लिस, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान दिल्ली NCR में शीत लहर चलने की वज़ा से ठिटूरन बढ़ गई है मौसम विभाग के अनुसार आज रात तक देश की राजधानी दिल्ली में शीत लहर का कहर रह जारी रहेगा इस बीच बुद्वार से ताफ़मान में बढ़ातरी की संभावना है और इस हफते के अंत तक नियूंतम ताफ़मान आठ डिगरी तक पहुँच जाएगा मौसम विभाग के अनुसार पस्चिमी विक्षोब और उतर पस्चिमी हवाव की रफ़तार धीमी होने से 22 दिसंबर से 25 दिसंबर तक नियूंतम ताफ़मान में बढ़ातरी होगी इसके साथ ही 30 दिसंबर से गना कोरा पढ़ने की संभावना है मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को नियूंतम ताफ़मान सामाने से 5 दिग्री कम 3.2 दिग्री सेल्सियस और अधिक्तम ताफ़मान सामाने से 1 दिग्री कम 21 दिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ वीदे 24 घंटों में हवा में नमी कस्तर 54 से 91 फीजदी रिकॉर्ड हुआ वही आज यानी मंगलवार को दिल्ली में अधिक्तम ताफ़मान 21 दिग्री सेल्सियस और नियूंतम ताफ़मान 4 दिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है सुभा के समय कोरा चाय रहेगा दिन में हलकी धूप निकलने की संभावना है लेकिन सर्दी से राहत नहीं मिलेगी वही नौइडा में आज अधिक्तम ताफ़मान 22 और नियूंतम ताफ़मान 13.2 दिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है यहां भी धूप निकलने की संभावना है जबकि गुरुग्राम में आज अधिक्तम ताफ़मान 20 और नियूंतम ताफ़मान 8 दिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है यहां भी मौसम साफ ही रहेगा इसके अलावा दिल्ली NCR में प्रोदूशन के स्तर में एक बार फिर से बढ़ोतरी दर्च की गई है सफर के अनुसार दिल्ली का एर क्वालिटी इंडेक्स यानि की AQI आज 21 दिसंबर को 349 दर्च किया गया है जो बहुत खराब शड़ी में है वही नौइडा की वाईयों गुणमत्ता सुंचकांग भी आज बहुत खराब है और 321 रिकॉर्ड किया गया वही गुरुग्राम में वाईयों गुणमत्ता सुंचकांग 306 दर्च किया गया है वीरुपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी